Class six, subject English, lesson eight in Serengeti. Serengeti Africa का एक राष्ट्रीय उद्यान है। ये बहुत सुंदर है। लोग अपने मनोरंजन के लिए इस पार्क में आते हैं। इस पाठ को पढ़ें और इस पार्क के बारे में जानें। चाय के बाद हम सेरोनेरा पहुँचे। ये Serengeti पार्क का मुख्यालय है। हम शिविर लगाने जा रहे थे और तब पता चला कि बड़े तंबू के लिए खंभे पीछे छोड़ दिए गए थे। सोच रहे थे कि आगे क्या करें, तभी अचानक हुई बारिश ने सब कुछ भिगो दिया। हमारे पास बस एक छोटा सा सोने का तंबू था, तो मैं सो गया और दो लड़के, जो मददगार थे, लॉरी में सो गए। रात के दौरान कई लकड़बग्घे करीब आ गए। एक शेर इतना करीब आ गया कि मुझे सांस लेने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे खुशी थी कि लड़के लॉरी में सुरक्षित सो रहे थे। अगली सुबह मैंने बेस कैंप को रिज के शीर्ष पर स्थानांतरित करने का फैसला किया। यहाँ भले ही बारिश भारी हो, हम निश्चिंत हो सकते हैं कि हम फंसेंगे नहीं। नज़ारा भी शानदार था। बाद में मैं अपने रहने की व्यवस्था करने के लिए सेरोनेरा गया। वहाँ मुझे सभी आग्नेयास्त्र सौंपने पड़े, क्योंकि आगंतुकों के लिए उन्हें रखना नियमों के विरुद्ध था। मैंने वार्डन से पूछा कि अगर रात के समय शेर मेरे पास आए तो मुझे क्या करना चाहिए। उसने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, उन्हें दूर भगाओ। निश्चित रूप से जब तक मैंने Serengeti छोड़ा, मैं शूटिंग ऑफ में काफ़ी। अगली सुबह हम शेरों की तलाश में 25 मील की ड्राइव पर निकले। हमने उनमें से तीन को एक बड़े पेड़ के नीचे लेटे हुए पाया, एक शानदार बड़ा शेर और दो बच्चे। थोड़ी देर बाद एक जेब्रा गरजता हुआ गुजरा, उसके पीछे रेसिंग इम्पाला का एक झुंड आया। घाटी के और नीचे मैंने एक पूर्ण विकसित शेरनी देखी। अगली सुबह हम जल्दी निकल पड़े। मैंने देखा कि एक दर्जन चित्तीदार लकड़बग्घे एक दिशा में बढ़ रहे थे। उस सुबह जानवरों में कम से कम पचास इम्पाला का झुंड था, जिनके घुमावदार सींग, पतला शरीर और गहरा लाल रंग था। वे सबसे सुंदर मृगों में से हैं। हमारे पास आते ही एक लंबी छलांग लगाते हुए बड़ी खूबसूरती से आगे बढ़ गया और जल्द ही पूरा झुंड लयबद्ध तरीके से कूदने लगा। वापसी में हमने शेरों का झुंड देखा। पुरुष स्पष्ट रूप से रक्षक था, क्योंकि वह उनकी रक्षा करता था। उन्होंने एक बार भी हमसे नजरें नहीं हटाईं। योजक चिन्ह। अगले दिन हम घाटी के अंत तक गए, जहां हमने जंगली जानवरों और जेब्रा का एक विशाल जमावड़ा देखा। नदी के किनारे हमारी मुलाकात लगभग सौ भैंसों के झुंड से हुई। दोपहर को देर से लौटते हुए मैंने लोमड़ियों को लंबी घास के पीछे से झांकते देखा। उनके गोल कान बहुत बड़े हैं और वार्डन ने मुझे बताया कि वे उन्हें जमीन पर दबाकर सुनते हैं। ऐसा इसलिए ताकि वे पता लगा सके कि आसपास कोई चूहा या चूहा है या नहीं, तभी वे इसे पकड़ सकते हैं। शुष्क मौसम आ गया था। जानवर अब पानी के गड्ढों और नदी पर निर्भर थे जो सूखते नहीं थे। हालांकि इससे शिकारियों को भी मदद मिली। चूंकि वे ठीक ठीक जानते थे कि जानवर पानी के लिए कहाँ जा सकते हैं, वे उन्हें फंसा सकते थे और लाभ के लिए उनकी खाल बेचने के लिए उन्हें पकड़ सकते थे।
वार्डन ने इन गतिविधियों को रोकने के लिए बहुत मेहनत की। इतने सारे जहरीले तीर, धातु के जाल और भाले देखना भयावह था जो उन्होंने शिकारियों से छीन लिए थे। यह विचार कि जंगली जानवर एक दिन विलुप्त हो सकते हैं, मुझे परेशान कर गया। मैं जितने लंबे समय तक जानवरों के बीच रहूँगा, उतना ही अधिक मैं उनकी मदद करना चाहता हूँ। यदि जंगली जानवर विलुप्त हो गए तो इससे प्रकृति का संतुलन बिगड़ जाएगा जिसका मनुष्य भी एक हिस्सा है।